सिरियल सूफिया नापयार मेरा में जबरदस धमाल देखने को मिल रहा है आज सल्तिनत और माधव का फेस टू फेस जगड़ा जो हो रहा है आप तो जानती ही हैं कि सल्तिनत हाल फिल हाल वे ही मौत के मुझ से बाहर निकल कर आई हैं आज माधव सल्तिनत के लिए मैगी लेकर आए हैं और जनाब फर्स टेट बॉक्स देकर अपनी कशिश माधव के लिए कंसर्ण भी दिखा रहे हैं अब आप तो जानती ही हैं कि माधव सल्तिनत जिसे वो काइना समझ रहे हैं उसके याददाश वापस आने का शिद्द से इंतजार कर रहे हैं वहीं आज सल्तिनत कुछ और ही मूर में नजर आ रही है और नादम को देख कर तो यही लग रहा है कि आज वो अपने सारे सवालों के जवाव माधव से लेना चाती है सल्तिनत की बात इस सुनाज फाइनली माधव के सबर का बाध ही तूट गया है और चनाब के दिल में इतने टाइम से जो कुछ भी था वो सब सल्तिनत के सामने बोल दिया है मेरे साद्ब कि अवा कुछ न है कर फदेगा घ्या कोुछ के सबस्थभा पनाची है मुशे है ,, जेखो मुर्स ने क्व हैं तेखो बगांदा एक कहते हैं इस चकन को तरकिने कोशिश को शैआ कुछ में जादा जाएंगर मोरी ह्दल्टिही ऐ यह जादा जाएंगर किस ख़़ Turkish हम सब तो ऐनियों जादा जाएंगर फुन हांप दीया। वेल सलतनत आपकी में इन दिनो कुछ न कुछ हो रहा है, तो आप ही बताईए कि आपको इस वक्त कैसा फील हो रहा है. गब बुद्धिन आएगा जब यह रोएगी किनी? क्यारू हाँ, जैसे सबको पता है सल्तनत की मेमरी फिलाल नहीं है and she actually doesn't remember any single thing तो काफी critical situation होगे उसकी लाइफ के में सल्तनत, आप माधफ पर आज को ज्यादा ही चिलाती हुई नज़रा रही है आखिर आप माधफ से किन सवालों का जवाब जान न चाहती है बहुत वनरेबल हो गई किस वो कुछ समझ नहीं पा रही है कुछ लाइफ के बारे में फिगर आउट नहीं कर पा रही है चाहद उसको ऐसा भी है कि उसको जो बताया जा रहा है वो भी तो जूट है so here she's asking माधव कि you know मैं तुम्हें जब अभी even if I'm touching it मुझे अपने पन का एहसास नहीं होता है so she's like मैं जब शाह मन्जिल गई थी तब मुझे बहुत अच्छा लगा था बहले मैं किसी से नहीं मुली बट I felt really peace and calm and all of that and तो वो question पर question कर रही है क्यों ऐसा लगता well माधव ने तो सल्तिनत को आधर सज बता दिया है जिससे सुनकर सल्तिनत के लिए emotional breakdown वाला moment आ गया है माधव बोलता है कि तुमसे कोई प्यार नहीं है कोई कुछ नहीं है I hate you नफरत है क्योंकि तुमने न मेरी लाइफ में ऐसा कुछ किया है जिसमें बहुत नफरत करता हूँ तो obviously that hits her and she's like कि ऐसा क्या कर दिया है क्यों क्या और इस घर में हर कोई मुझसे नफरत करता है तो I think I should leave मुझे इन लोगों को छोड़के चले जाना जी I better get my answers out of this house मैं ढूंडू कि क्यों हो रहा है और मैंने ऐसा क्या किया है चलिए अब सल्दने से ही जान लेते हैं कि मोहतरमा ने सज जानने के बाद क्या फैसला लिया है प्लाल तो यहां से जारी है वह सो यहां से जवाब ढूरने के लिए मैं भी अपने सेट से शिफ्टिंग करके दूसरी जगर जाने कूँ भाई सज जानने के बाद सल्दनत ने तो घर छोड़ने का प्लान बना लिया है अब देखना दिल्चस्प होगा कि सल्दनत के इस फैसले से उनकी लाइफ में कौन सा निया ट्विस्ट आने बाला है मुंबई से शिल्पा पाटल की रिपॉर्ट इट्वंडिफोर मुंबई से बाला है